हेलो दोस्तों, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Rohini classes में। तो हो चुकी है सुबह और अब बारी आती है शिक्षा जगत से जुड़ी हुई खबरों को पढ़ने की। तो चलिए थंबनेल में जो लिखा है वो भी मैं आपको बता दूँ। तो देखिए, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की लीगल अपडेट, डॉक्टर प्रभात ने किया अध्यक्ष पद ग्रहण। एसएससी सीएचएसएल परीक्षा में तिरपन प्रतिशत छात्र उपस्थित। लोक सेवा आयोग से जुड़ी खबरें और अन्य महत्वपूर्ण खबरें। तो चलिए बिना किसी देरी के देखते हैं इन सारी न्यूज़ को। तो देखिए, आज कोर्ट खुलते ही लखनऊ पीठ में 40-45 के विरुद्ध एक नई अपील, दो सौ उनचास बटे उन्नीस, Sagar and other versus Mohammad Rizwan and others की सुनवाई जो है chief justice sorry justice Pankaj Jaiswal और जस्टिस जसप्रीत सिंह की डिवीज़न बेंच में हुई, जिसको एक सौ छप्पन बटे दो सौ उन्नीस में टैग कर दिया गया। तो ये देखिए ऑफिशियल दिखाया गया है। तो एक जुलाई जैसे ही कोर्ट खुला तो सुनवाई हुई और इसे जो है मेन केस के साथ जो है कट ऑफ वाला मैटर जो चल रहा है उसके साथ टैग कर दिया गया है। अगली खबर लोक सेवा आयोग से जुड़ी हुई है कि डॉक्टर प्रभात कुमार अध्यक्ष नियुक्त, योगी से मिले। प्रदेश सरकार ने राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष पद पर अवकाश प्राप्त आईएएस अधिकारी डॉक्टर प्रभात कुमार और आयोग में रिक्त सदस्य के एक पद पर अवकाश प्राप्त न्यायिक अधिकारी प्रेम कुमार सिंह की नियुक्ति के आदेश जारी कर दिए हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के प्रस्ताव पर राज्यपाल राम नाईक ने आयोग में अध्यक्ष व सदस्य के रिक्त हो रहे पद पर क्रमशः प्रभात कुमार व प्रेम कुमार के नामों को मंजूरी दी थी। सोमवार को अपर मुख्य सचिव नियुक्ति एवं कार्मिक मुकुल सिंघल ने इसकी नियुक्ति के आदेश जारी कर दिए। नवनियुक्त चेयरमैन व उन्नीस सौ पचासी बैच के retired IAS officer doctor Prabhat ने मुख्यमंत्री योगी से शिष्टाचार भेंट की। वह 2 जुलाई को दिन में 11 से 12 बजे के बीच कार्यभार ग्रहण करेंगे। हालाँकि कामकाज संभालते ही ढेरों चुनौतियों का भी सामना करना पड़ेगा। उधर यूपीपीएससी के अध्यक्ष रहे डॉक्टर अनिरुद्ध सिंह सोमवार को रिटायर हो गए। सोमवार को उनकी सेवानिवृत्ति पर आयोग के सदस्यों, अधिकारियों और कर्मचारियों ने उन्हें पूरे सम्मान के साथ विदाई दी। तो अगली खबर है एसएससी से रिलेटेड। तो तिरपन प्रतिशत अभ्यर्थियों ने दी सीएचएसएल की परीक्षा। कर्मचारी चयन आयोग की संयुक्त हायर सेकेंडरी स्तरीय भर्ती परीक्षा 2018 सोमवार से शुरू हो गई। परीक्षा 11 जुलाई तक चलेगी। इसमें एसएससी मध्य क्षेत्र दफ्तर के अंतर्गत आने वाले यूपी और बिहार के जो है अभ्यर्थी शामिल होंगे। मध्य क्षेत्र के जो है क्षेत्रीय निदेशक राहुल सचान ने बताया कि पहले दिन सिर्फ एक शिफ्ट में ही परीक्षा आयोजित की गई। मंगलवार में से जो है तीन शिफ्ट में परीक्षाएँ होंगी। तो देखिए, सबसे ज़्यादा सत्तावन दशमलव आठ चार प्रतिशत उपस्थिति पटना में बनाए गए परीक्षा केंद्र पर रही।
तो अगली खबर, प्रिंटिंग प्रेस से पेपर लीक की सीबीआई ने भी शुरू की जाँच। तो लोक सेवा आयोग की भर्तियों में भ्रष्टाचार की जाँच कर रही सीबीआई ने पेपर लीक मामले में प्रिंटिंग प्रेस की भूमिका की जाँच भी शुरू कर दी है। सीबीआई को शिकायत मिली है कि एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के पेपर लीक प्रकरण में एसटीएफ ने जिस प्रिंटिंग प्रेस के खिलाफ कार्यवाही की है, वहाँ काफ़ी पहले से आयोग की भर्ती परीक्षाओं के पेपर छपवाए जा रहे हैं। सीबीआई मार्च 2012 से अप्रैल 2017 के बीच हुई भर्तियों में अनियमितता की शिकायतों की जाँच कर रही है। सीबीआई को मिली शिकायत में दावे के साथ कहा गया है कि मार्च 2012 से अप्रैल 2017 के बीच हुई भर्तियों में पेपर में उसी विवादित प्रिंटिंग प्रेस में छपवाए गए। यह भी कहा गया कि जाँच अवधि के दौरान हुई पीसीएस प्री 2015 और आरओ एआरओ प्री 2016 का पेपर लखनऊ के सेंटर पर आउट भी हुआ था। तो देखिए जो है जाँच चल रही है सीबीआई के थ्रू भी, और ये आप जानते हैं कि मामला जो है कोर्ट में भी चल रहा है, कोर्ट ने फैसला सुरक्षित कर रखा है। तो देखिए ये तो आप न्यूज़ देख ही चुके हैं कि प्रोफेसर अनिरुद्ध को दी गई विदाई। तो देखिए यूपीपीएससी अफसरों कर्मचारियों ने डॉक्टर अनिरुद्ध को दी विदाई। तो ये जो अनिरुद्ध जी हैं, ये सपा शासन काल में डॉक्टर अनिरुद्ध को 15 मार्च 2016 को आयोग के अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया गया था। आयोग के अध्यक्ष पद का कार्यकाल अधिकतम छः वर्ष का और जो है आयु बासठ वर्ष की होती है। डॉक्टर अनिरुद्ध सिंह तकरीबन तीन वर्ष आयोग के अध्यक्ष पद पर रहे। बासठ वर्ष की अनिवार्यता आयु पूरे होने पर सोमवार को वो सो, जो है सेवानिवृत्त हो गए। उन्हीं के कार्यकाल में आयोग की परीक्षाओं की सीबीआई जाँच शुरू हुई और एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में धांधली का मामला सामने आने के बाद परीक्षा नियंत्रक रही अंजू कटियार को एसटीएफ ने गिरफ्तार कर लिया। तो देखिए, सीएम से शिकायत, आयोग के अध्यक्ष रहे डॉक्टर अनिरुद्ध सिंह और सचिव जगदीश की शिकायत मुख्यमंत्री से की गई है। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के मीडिया प्रभारी अवनीश पांडे ने सीएम को पत्र भेजकर शिकायत की है। आयोग के अध्यक्ष के रिटायरमेंट के ठीक एक दिन पहले आनन फानन में आयुर्वेदिक चिकित्सा अधिकारी के पदों पर सीधी भर्ती का परिणाम घोषित कर दिया गया, जबकि तमाम प्रमुख परीक्षाओं के परिणाम अभी कई वर्षों से लंबित हैं। अगली खबर भी लोक सेवा आयोग से ही रिलेटेड है। पीसीएस मांगे तीन अतिरिक्त अवसर। तो पीसीएस 2018 में शामिल जो अभ्यर्थी अगली परीक्षा के लिए ओवरएज हो रहे हैं, उन्होंने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से मांग की है कि उन्हें आगामी परीक्षाओं में शामिल होने के लिए तीन अतिरिक्त अवसर दिए जाएँ। ज्ञापन में यह भी कहा गया कि पीसीएस 2018 की मुख्य परीक्षा का पैटर्न बदलने के कारण अभ्यर्थियों की तैयारी प्रभावित हुई है। अभ्यर्थियों ने संघ लोक सेवा आयोग का हवाला देते हुए कहा कि वर्ष दो उन्नीस में अब सिविल सेवा परीक्षा का पैटर्न बदला गया था तो सभी प्रतियोगियों को अवसर जो है तीन अवसर प्रदान किए गए थे। तो देखिए प्रभात जी ने कहा है कि अब न्यूनतम समय में हुआ करेगी भर्तियाँ। तो ये बहुत अच्छी अच्छी बात है कि देखिए जो है इनसे इंटरव्यू भी लिया गया और इनसे पूछा गया कि आयोग में हुई गड़बड़ियों को की जो है जांच कराएंगे, तो उन्होंने बोला निश्चित जांच होगी और जो भी दोषी मिलेगा उसके खिलाफ कार्यवाही होगी। और जो है भर्ती प्रक्रिया में बहुत समय लग रहा है, तो आईएएस अधिकारी ने कहा कि चयन में अधिकतम सवा साल का समय लगता है और मेरा मानना है कि इससे कम समय भी जो है किसी किसी भर्ती का पूरा होना संभव नहीं है। तो उम्मीद है अब कि लोक सेवा आयोग जो है वो सीधी पटरी पे आ जाएगा और हम उम्मीद ही कर सकते हैं, बाकी का आगे का देखिए। तो जल्द ही परीक्षाएं हुई जो है पीसीएस 2019 की परीक्षा भी हो, एलटी ग्रेड जो है शिक्षक भर्ती का मामला अटका हुआ है वो भी पटरी पे आए और जो बचे हुए रिजल्ट है वो घोषित हो, जो दोषी हो वो उसे जेल के अंदर डाला जाए। तो ये थी आज की प्रमुख खबरें और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोज़ को शेयर करिए। Thank you very much.